अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो नूरानी कायदा का तख्ती नंबर आज पढ़ेंगे हम सत्रह और इस वीडियो में सीखेंगे वक्फ़ करने के मायने। वक्फ़ का मतलब होता है ठहरना और वक्फ़ आयत को भी बोलते हैं, आयत करने के कायदे। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आपने हमारी अभी तक पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो उनका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और इसी चैनल पर हम उर्दू ज़बान की भी वीडियो अपलोड करते हैं, अगर आपने वो भी नहीं देखी हो तो उनका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप उर्दू ज़बान भी पढ़ सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्फ़ करने के कायदे या आयत करने के कायदे। वक्फ़ के मायने होते हैं ठहरना। वक्फ़ के मायने हैं ठहरना, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किसी जगह किसी तरह ठहरें। कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किसी तरह ठहरें। जैसे जब ऐसी गोल आयत आ जाए तो हम कुरान पाक में ठहरते हैं, इसी तरीके से यानी कुरान पाक में पढ़ते पढ़ते किसी तरह ठहरना। ऐसे गोल निशान को आयत कहते हैं। जब ये गोल निशान आ जाए तो इसको हम क्या कहते हैं? आयत कहते हैं। ऐसे गोल निशान को हम आयत कहते हैं। नंबर वन, ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़बर दो ज़ब दो ज़ेर दो पेश पर वक्फ करना हो तो आखिर हुरूफ पर जज़म देकर सांस तोड़ें। ज़बर ज़ेर पेश दो ज़ब दो ज़ेर दो पेश पर वक्फ करना हो तो मतलब जब ठहरना हो तो आखिरी आखिरी हुरूफ पर जज़म देकर सांस तोड़ें। तो आखिरी हुरूफ पर हमें क्या करना है, उस पर ज़बर ज़ेर न लगा के जज़म लगा के हमें उस पर सांस तोड़नी है। इसी को हम वक्फ कहते हैं। नंबर दो, दो ज़बर को दो ज़बर पर वक्फ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है। एक ज़बर के साथ क्या पढ़ा जाता है? अलिफ पढ़ा जाता है। जैसे अहदन, दो ज़बर और अलिफ लगा हुआ है। अगर यहाँ आयत आ जाए मतलब वक्फ आ जाए तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे? अहदा, अहदन से अहदा। नंबर थ्री, गोल ता पर वक्फ, जब इस तरीके से ता आ जाए तो गोल ता पर वक्फ करना हो तो वो हाय साकिना बन जाता है, बन जाती है। जैसे जाहिरत, जारियातुन, जारियातुन से जारिया, मतलब ता न पढ़ के हम क्या पढ़ेंगे? ह, जारिया।
गोल ता पर वक्फ करना हो तो हा साकिन बन जाता है, हा साकिना बन जाती है। जैसे जारियातुन, जारियातुन को हम कैसे पढ़ेंगे जब वक्फ करना हो, मतलब आयत आ जाए तो रोकना हो हमें, हम किस तरीके से पढ़ेंगे? जारिया, जारियातुन को हम पढ़ेंगे जारिया। तअव्वुज़ और तस्मिया को ज़बानी याद कराया जाए, मतलब इसको हमें ज़बानी याद करना है, ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मीम नहीं पढ़ी हमने, मीम के ऊपर जज़म लगा के यहाँ हमने सांस तोड़ी है। जैसे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, निर्रजीम, ठीक है। यहाँ आयत है तो हमें मीम ज़े न पढ़ के इस पे ऊपर जज़म लगा के यहाँ हमें सांस तोड़नी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ भी ज़ेर है, इस पे भी हम जज़म लगा के मीम को सांस तोड़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नून के ऊपर जज़म है, ज़बर न पढ़ के इस पे जज़म लगा के इस पे भी हम सांस तोड़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नून के ऊपर पेश है, इस पर भी हम जज़म लगा के सांस तोड़ेंगे, पेश को हम नहीं पढ़ेंगे। जैसे इस तरीके से ज़बर लगा हुआ था, इसमें भी हमने ज़बर नहीं पढ़ा है, हमें इसमें भी ज़ेर पेश नहीं पढ़ना है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कुल हुवल्लाहु, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल हुवल्लाहु अहद। अल्लाह से पहले अगर ज़बर हो तो लाम को हमें कैसे पढ़ना है, मोटा पढ़ना है, ये मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था। अगर आपने वो नहीं देखी हो तो उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगी, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद, लाम को हमें मोटा पढ़ना है। कुल हुवल्लाहु अहद, यहाँ दो दो पेश है तो दो पेश को ना पढ़ते हुए यहाँ दाल के ऊपर हमें जज़म देनी हो, यहाँ हमें सांस तोड़नी है। कुल हुवल्लाहु अहद। इन्नमा अल उशरी युसरा, दो ज़बर है, दो ज़बर को हम कैसे पढ़ेंगे? अलिफ, दो ज़बर को ना पढ़ते हुए हमें खाली ज़बर और अलिफ को मिला के पढ़ना है। इन्नमा अल उशरी युसरा, इन्नमा अल उशरी युसरा।
फ़ीहा ऐनुन ज़ारिया, फ़ीहा ऐनुन ज़ारिया। ता दो पेश तुने, दो पेश को ना पढ़ते हुए यहाँ हम ता को भी नहीं पढ़ेंगे बल्कि हा पढ़ेंगे और हा के ऊपर हमें जज़म लगानी है। फ़ीहा ऐनुन ज़ारिया। तुस्का मिन ऐनिन आनिया। यहाँ ता दो ज़ेर तिने मतलब दो ज़ेर है और ता है, ता को हमें नहीं पढ़ना क्योंकि हमारा गोल हा है, इसलिए हम हा को पढ़ेंगे और हा के ऊपर जज़म देते हुए हमें सांस तोड़नी है। तुस्का मिन ऐनिन आनिया, तुस्का मिन ऐनिन आनिया। ला तस्मिउ फीहा लागिया, ला तुस्मउ फीहा लागिया। यहाँ यहाँ भी गोल हा है और दो ज़बर है, दो ज़बर को ना पढ़ते हुए हा के ऊपर जज़म लगा के हमें पढ़ना है। ला तस्मउ, ला तस्मउ फीहा लागिया। तो इसको हम एक बार और पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कुल हुवल्लाहु अहद, कुल हुवल्लाहु अहद। इन्ना मअल उस्री युसरा, इन्ना मअल उस्री युसरा। फीहा ऐनुन ज़ारिया, फीहा ऐनुन ज़ारिया। तुस्का मिन ऐनिन आनिया, तुस्का मिन ऐनिन आनिया। ला तस्मउ फीहा लागिया, ला तस्मउ फीहा लागिया।